जय हिंद एस्पिरेंट्स, इस वीडियो में मैं आपको OTA Chennai के lifestyle के बारे में बताऊंगी, जहां पर फीमेल और मेल दोनों ऑफिसर्स की ट्रेनिंग होती है, जहां आप सीडीएस, एसएसबी और मेडिकल को क्लियर करने के बाद जाते हो। तो वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले वहां पे स्टेशन पे आपको बस पिक करने आएगी और वहां से आपको एकेडमी ले जाया जाएगा। वहां पहुंचने के बाद जो आपके सीनियर्स होंगे, यूनिफॉर्म में जो होंगे वहां पर, वो आपको सब कुछ समझाएंगे। उस दिन आपको यूनिफॉर्म्स मिलेगी, रूम्स अलॉट होंगे और आपकी कंपनीज बना दी जाएगी, जो एक तरीके से आपकी टीम होगी। फिर नेक्स्ट डे से आपकी मेन ट्रेनिंग शुरू होगी। कैडेट्स को मॉर्निंग 4 टू 5 AM के बीच उठ जाना होता है और पीटी के लिए रेडी होना होता है, because साढ़े पाँच बजे मॉर्निंग में आपको पीटी ग्राउंड में रिपोर्ट करना होगा। NCC cadets will be aware of 60% of the schedule because of camps, क्योंकि हम सबकी आदत बन जाती थी वहां पे 4 से 5 बजे के बीच उठने की। शुरू में एक दो दिन दिक्कत आई थी उठने की वजह से, लेक्चर्स में नींद आने लगती थी और जो भी कैडेट लेक्चर के दौरान झपकी लेता पाया जाता था उसे तुरंत पनिशमेंट मिलती थी। बट कभी-कभी जब लेक्चर काफी इंटरेस्टिंग लगता था तो नोट्स बनाते बनाते फिर नींद आती भी नहीं थी और फिर धीरे-धीरे वो स्केड्यूल आदत ही बनने लग गया। इनफैक्ट घर आने के बाद भी सुबह 5 बजे नींद खुल जाती थी अपने आप। खैर, ट्रेनिंग के फर्स्ट डे से ही आपको सुबह जल्दी उठने की आदत सबसे पहले डालनी होगी और आगे भी सब ध्यान रखना होगा, नहीं तो रगड़ा, फ्रंट रोल या ग्राउंड राउंड विद गन जैसे पनिशमेंट आपको मिल सकती है। पीटी के बाद आपको सिर्फ यूनिफॉर्म पहनकर वापस आने तक का टाइम मिलेगा, क्योंकि 7 बजे तक फिर आपका ट्रेनिंग सेशन और ड्रिल वगैरह होगी। ट्रेनिंग स्ट्रक्चर चेंज होता रहता है, जिसमें वेपन ट्रेनिंग होती है, फिजिकल ट्रेनिंग होती है, मैप बेस्ड लर्निंग और प्रैक्टिकल्स वगैरह होते हैं। फिजिकल ट्रेनिंग बहुत थका देती है, इनफैक्ट कई बार तो यूनिफॉर्म भी पसीने से भीग जाती है। फिजिकल ट्रेनिंग और ड्रिल बहुत इंपॉर्टेंट है, जो आपके लिए फ्यूचर में भी लीडरशिप के लिए बहुत ज्यादा यूजफुल रहेंगी। और ये सभी चीजें आपको कराई जाएंगी, क्योंकि आपको लेफ्टिनेंट बनने के लिए भी पहले एक सोल्जर की ट्रेनिंग से होके गुजरना होगा। अब जब आगे चलकर आपको उन्हें लीड करना होगा, उन्हें कमांड देनी होगी, तो आपको वो फीलिंग्स पता भी होनी चाहिए जिससे आप उन्हें सेंसिबल, प्रैक्टिकल और थोड़े यूजफुल से ऑर्डर्स दो। इसलिए आपको भी उस दौर से गुजरना होता है वहां पे। ट्रेनिंग और ड्रिल के बाद 7 से 8 बजे का टाइम ब्रेकफास्ट का होता है, तो सभी कैडेट्स मेस में जाके नाश्ता करते हैं। फिर 8 बजे से 1 बजे तक एकेडमिक सेशंस होते हैं, जिसमें आपको लेक्चर्स दिए जाते हैं, टेक्निकल नॉलेज दी जाती है। फिर 1 बजे से 3 बजे तक लंच टाइम और सो कॉल्ड ब्रेक टाइम होता है, जिसमें आपके पास ऑप्शन रहता है कि आप लंच के बाद कुछ प्रोडक्टिव कर सकते हो, जैसे लेक्चर में जो कुछ भी कराया है उसको रिवाइज करना, प्रैक्टिसेस करना, या आप आधे एक घंटे का छोटा सा पावर नैप भी ले सकते हो। फिर 3 टू 5 PM sports time होता है और वहाँ बहुत सारे स्पोर्ट्स प्रोवाइडेड होते हैं, आप किसी में भी पार्ट ले सकते हो, कोई सा भी गेम वहाँ पे आप खेल सकते हो, किसी भी गेम की प्रैक्टिस कर सकते हो जिसमें भी आपको इंटरेस्ट हो।
5 PM to 7:30 PM होगा स्टडी टाइम आपका। ये एक अनऑफिशियल स्टडी टाइम है जिसमें आप अपने बाकी काम भी कर सकते हो, जैसे रूम की साफ सफाई करना, यूनिफॉर्म वॉश करना या आयरन करना। जैसे कैंप्स में कुछ लोग मॉर्निंग टाइम में नहीं नहा पाते थे तो फिर वो लोग इस टाइम पे नहाते थे, या जो भी उनके बच्चे कुछ काम रहते थे उनको निपटाते थे। So it's up to you कि आप स्टडी टाइम के दौरान अपने कौन-कौन से काम निपटाना चाहते हो। बस आपको स्टडीज पर भी फोकस करना ही है, बिकॉज जो आपके टेस्ट होंगे फिजिकल और एकेडमिक टेस्ट, उनमें भी आपको अच्छा स्कोर करना होगा। उनमें जो बेस्ट परफॉर्म करता है उसको स्वॉर्ड ऑफ ऑनर से सम्मानित भी किया जाता है। इनफैक्ट अगर टेस्ट पास नहीं किए तो सिक्स मंथ्स दोबारा रिपीट करना होता है, इसलिए आपको उस पर भी पूरा फोकस रखना है जो भी आपको पढ़ाया या सिखाया जाता है वहाँ पे। सेवन थर्टी के बाद डिनर टाइम होता है और उसके बाद दस बजे तक सो जाते हैं सब, जिसमें आपकी मर्जी है अगर आप दस बजे के बाद भी सोना चाहो तो, क्योंकि ये candidates पे डिपेंड करता है वो कितने बजे सोना चाहते हैं, क्योंकि कुछ candidates अपने नेक्स्ट डे की प्रिपरेशन भी करते हैं, प्लान बनाते हैं, बट उठना आपको चार से पाँच बजे के बीच ही है। ऊपर से पूरे दिन के इतने ज़्यादा हेक्टिक शेड्यूल के बाद इतनी थकान हो जाती है कि दस बजे तक, मतलब ग्यारह, मैक्स टू मैक्स ग्यारह बजे तक नींद आ ही जाती है। इस तरीके से आपका एक डे खत्म होगा और फिर नेक्स्ट डे से अगेन वही रूटीन होगा, जिनमें बस माइनर से चेंजेस रहेंगे बिकॉज ऑफ ट्रेनिंग स्ट्रक्चर, बाकी वही साइकिल रहेगी पूरे फर्स्ट सेमेस्टर। हाँ, सेमेस्टर का भी मैं आपको बता दूं, 49 वीक्स की ट्रेनिंग होगी आपकी पूरी, और इस 49 वीक्स की ट्रेनिंग को दो सेमेस्टर में डिवाइड किया जाता है। पहले सेमेस्टर में आप जूनियर होगे, जिसमें इसी तरीके से आपका पूरा रूटीन रहेगा, और दूसरे सेमेस्टर में आप सीनियर बन जाओगे, जिसमें आपको अपने जूनियर्स को सारी चीजें समझानी होगी जैसे उन्होंने आपको समझाया था, मतलब आपके सीनियर्स ने आपको जैसे समझाया था, आपको अपने जूनियर्स को वो चीजें समझानी होंगी और वो सब कराना होगा जो भी आपको कराया गया था फर्स्ट सेमेस्टर में, जैसे पीटी कराना, जो भी आपके डाउट्स रहे थे उनको क्लियर करना, अगर आपके जूनियर्स के कुछ डाउट्स हैं तो स्ट्रिक्टनेस के साथ हैंडल करना जहां पर भी ज़रूरत हो, और उनकी रिपोर्ट्स ऑफिसर को देना, मतलब ऐसी बहुत सी चीज़ें आपको भी करनी होगी जब आप सेकंड सेमेस्टर में आ जाओगे और सीनियर बन जाओगे। कुछ एक्स्ट्रा चीज़ें बता देती हूँ। वहाँ पे एक हॉल भी है जहाँ पर एवरी वेंसडे और सैटरडे मूवीज़ दिखाई जाती हैं, एक दिन हॉलीवुड मूवी और एक दिन बॉलीवुड मूवी। और वहाँ स्मार्टफोन अलाउ नहीं होंगे, आपको सिर्फ एवरी संडे एक बेसिक फ़ोन दिया जाएगा जिससे आप सिर्फ कॉल कर सकोगे, क्योंकि उसमें कैमरा वगैरह कुछ भी नहीं होगा। एक और बात, आपको फिजिकल और जो एकेडमिक टेस्ट होगा वो दोनों ही क्लियर करने होंगे। और जो मुझे सबसे अच्छी बात लगती है कि मेरिट कंबाइंड बनती है, आपका कंपटीशन ऐसा नहीं होगा कि फीमेल्स का कंपटीशन सिर्फ फीमेल से है और जेंट्स ऑफिसर का, जेंटलमैन ऑफिसर्स का जेंटलमैन ऑफिसर से। वहाँ पे कंबाइंड मेरिट बनती है लेडी और जेंटलमैन कैडेट दोनों की, तो दोनों का ही कंपटीशन आपस में होता है, विच इज गुड. ट्रेनिंग से रिलेटेड और ऐसी बहुत सी चीज़ें हैं जो मैंने एक वीडियो में बता रखी है, जो और कहीं पे भी मेंशन नहीं है। तो अगर आप cds exam देने जा रहे हो, ssb interview में अपीयर होने जा रहे हो या फिर ट्रेनिंग के लिए जाने वाले हो, तो उस वीडियो को एक बार ज़रूर देख लेना।
इनफैक्ट एक वीडियो में मैंने ये भी बताया है कि लेफ्टिनेंट बनने के बाद एग्जैक्टली हमें क्या काम करना होता है, तो उसको भी एक बार ज़रूर देख लेना। अगर आप चाहते हो कि cds exam दो और इस रैंक को होल्ड करूँ तो एक बार आप वो वीडियो भी ज़रूर देख लेना, बिकॉज कुछ लोगों के क्वेश्चंस होते हैं कि क्या लेफ्टिनेंट्स को भी वॉर में जाना होता है या फीमेल ऑफिसर्स को भी बैटलफील्ड में फाइट करनी पड़ती है या नहीं। तो इन सभी चीज़ों के आंसर आपको उस वीडियो में और उसके कमेंट सेक्शन में मिल जाएंगे। वन लास्ट थिंग जो इस टॉपिक से थोड़ा हटकर है, अ, अगर कोई यूट्यूब वीडियो बनाता है या फिर किसी को आइडिया है माइक वगैरह का, तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में या फिर इंस्टाग्राम पे सजेस्ट कर देना। मैंने एक माइक लिया था लेकिन वो उतना वर्क नहीं कर रहा है अच्छे से, तो मुझे आप कोई माइक सजेस्ट कर देना, क्योंकि मुझे फ़ैन ऑफ रख के वीडियो बनानी पड़ती है जिससे साउंड वगैरह एकदम अच्छे से हो। तो अगर आप में से किसी को भी आइडिया है कि ऐसा कोई माइक जिससे बैकग्राउंड नॉइस भी कैंसिल हो जाए, तो मुझे आप एक बार बता देना, क्योंकि बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है, बहुत ज़्यादा गर्मी लग रही है मेरे को। तो आपको ये इन्फॉर्मेशन देनी थी सारी, इसलिए फिर मैंने ये वीडियो बनाई। आई होप आपको सभी चीज़ें क्लियर होंगी। But if you still have any doubt regarding this, so ask me in comment section और इंस्टाग्राम। जय हिंद।